नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। महाशिवरात्रि के दिन आप अपने सारे ग्रहों को अपने अनुकूल बना सकते हैं। अगर कोई ग्रह आपको पीड़ा दे रही है या शुभ फल प्रदान नहीं कर रही है तो महाशिवरात्रि के दिन अगर आप भगवान शिव के शरण में जाते हैं तो सारे ग्रह आपके अनुकूल हो जाएंगे। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे कि महाशिवरात्रि के दिन अगर आप भगवान शिव के शरण में जाते हैं, भगवान शिव की पूजा करते हैं तो कोई ग्रह, कोई नक्षत्र आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता है। हम आपको एक एक करके बताएंगे कि भगवान शिव की पूजा करने से कैसे आप सारे ग्रहों को मजबूत कर सकते हैं। लेकिन उसके पहले हम जानते हैं क्या है नवग्रह। देखिए, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सौर मंडल में स्थित नौ ग्रहों को नवग्रह की संज्ञा दी गई है। सूर्य, बृहस्पति, मंगल, शनि, चंद्रमा, राहु, शुक्र, बुध, केतु, ये सारे नौ ग्रह को आप भगवान शिव की पूजा महाशिवरात्रि के दिन करके आप अपने अनुकूल बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम चर्चा करते हैं कि मंगल और सूर्य अगर आपको पीड़ा दे रही है तो कैसे आप इसका निवारण करें। देखिए, अगर आपको सूर्य एवं मंगल ग्रह सही फल प्रदान नहीं कर रहा है या ये ग्रह आपसे पीड़ित है तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अनार के रस से शिवलिंग का अभिषेक करें और अनार फल का भोग भी भगवान शिव को लगाएं। इसके बाद जो मंत्र है, सूर्य का मंत्र और मंगल का मंत्र, ये मंत्र आपको कम से कम एक सौ आठ बार जप करना है। जो सूर्य का मंत्र है वो मंत्र है ओम सूर्याय नमः और जो मंगल का मंत्र है वह है ओम अंग अंगारकाय नमः। तो अगर आपका सूर्य मजबूत नहीं है या पीड़ा दे रही है तो आप ओम सूर्याय नमः का जप करें और मंगल के लिए ओम अंग अंगारकाय नमः का आप जप कर सकते हैं। मंत्र का जप आपको रुद्राक्ष या लाल चंदन की माला से करना है, ये आपके लिए बेहतर होगा। अब हम चर्चा करते हैं बुध ग्रह का। देखिए, अगर आपको बुध ग्रह से आप पीड़ित हैं तो क्या करें। अगर आपको बुध ग्रह सही फल या बुरा फल प्रदान कर रहा है तो आपको क्या करना है। सबसे पहली बात, शिवलिंग पर बेलपत्र अर्पित करना है आपको। उसके बाद भगवान शिव को पान के पत्ते भी आपको अर्पित करना है। उसके बाद जो मंत्र है बुध का मंत्र, ओम बुम बुधाय नमः, ओम बुम बुधाय नमः। मंत्र का जप हरे हकीक या रुद्राक्ष की माला से करना बेहतर होगा। लेकिन एक बात आप याद रखिए, जब भी भगवान शिव को आप कोई भी चीज़ अर्पित करते हैं तो उसके पहले आप जल की धारा अर्पित करें। उसके बाद आप कोई चीज़ जैसे बेलपत्र अर्पित करना हो तो करें। उसके बाद फिर से जल की धारा अर्पित करने के बाद आपको भगवान शिव का जो मंत्र है नमः शिवाय नमः शिवाय का जप करते रहना है। जब भी कोई चीज़ भगवान चीज़ को आप भगवान शिव को अर्पित करते हैं, जैसे आप भगवान शिव पर या शिवलिंग पर जल अर्पित कर रहे हैं या बेलपत्र अर्पित कर रहे हैं तो नमः शिवाय नमः शिवाय का आप जप करते रहें।
यह करने के बाद आपको ग्रह से संबंधित जो मंत्र है उसका जप करना है। जैसे बुध के लिए जो मंत्र है ओम बुम बुधाय, इसका आपको जप करना है। तो जो बुध ग्रह का मंत्र है इसका जप आपको या तो आप हरे हकीक या रुद्राक्ष की माला से कर सकते हैं। अब हम बताते हैं चंद्रमा ग्रह के प्रभाव। अगर आप चंद्रमा ग्रह से प्रीत हैं तो क्या करें? इसके लिए क्या करना है आपको, शिवलिंग पर गाय के दूध से आप अभिषेक करें। शिव जी को चावल के खीर का भी भोग लगाएं। उसके बाद आपको जो मंत्र है ओम सोम सोमाय नमः, ओम सोम सोमाय नमः, इस मंत्र का कम से कम आपको एक से आठ बार जप करना है। मंत्र का जप रात के समय मोती या शंख की माला से करना बेहतर होगा, तो निश्चित रूप से आपका चंद्रमा आपके लिए अच्छा फल प्रदान करेगा। इसके बाद हम बात करते हैं बृहस्पति ग्रह के प्रभाव। अगर बृहस्पति ग्रह से आप पीड़ित हैं या बृहस्पति ग्रह आपको शुभ फल प्रदान नहीं कर रहा है तो क्या करें? सबसे पहली बात, शिवलिंग पर पीले फूल अर्पित करें, लेकिन ये ध्यान रहे कि कभी भी केतकी का फूल आपको शिवलिंग पर अर्पित अर्पित नहीं करना है। इसके बाद शिव पंचाक्षरी मंत्र नमः शिवाय नमः शिवाय का कम से कम 11 माला का आप जप करें। अगर आप 11 माला का जप नहीं कर सकते हैं तो आप 108 बार जप करें, यानी कि एक माला का भी आप जप कर सकते हैं। उसके बाद जो बृहस्पति ग्रह का मंत्र है ओम ब्रीम बृहस्पति नमः, ओम ब्रीम बृहस्पति नमः, इस मंत्र का कम से कम 108 बार आपको जप करना है। निश्चित रूप से बृहस्पति ग्रह आपको शुभ फल प्रदान करना शुरू कर देगा। इसके बाद हम बात करते हैं शुक्र ग्रह। अगर शुक्र ग्रह से आप पीड़ित हैं या शुक्र ग्रह आपको शुभ फल प्रदान नहीं कर रही है तो इसके लिए क्या करना है, शिवलिंग का इत्र से अभिषेक करें। इसके बाद शिवलिंग पर सफ़ेद फूल अर्पित करना है, लेकिन ध्यान रहे कभी भी केतकी का फूल आपको अर्पित नहीं करना है। इसके बाद आप चावल और दूध का भी दान कर सकते हैं। जो शुक्र का मंत्र है ओम शुम शुक्राय नमः, ओम शुम शुक्राय नमः, इस मंत्र का कम से कम आपको 108 बार जप करना है और मंत्र का जप रात के समय स्फटिक या सफ़ेद चंदन की माला से कर सकते हैं। अगर आप ऐसा करेंगे तो निश्चित रूप से आपकी ज़िंदगी में शुक्र का अच्छा फल मिलेगा। लेकिन एक बात आपको ध्यान रहे कि कोई भी आप चीज़ भगवान शिव को ऑफर करते हैं, चढ़ाते हैं, तो उसके पहले जल की धारा अवश्य चढ़ाएं और नमः शिवाय नमः शिवाय बोलते रहें। अब हम बात करते हैं शनि ग्रह के प्रभाव। अगर आप शनि ग्रह से पीड़ित है तो क्या करें?
शिवलिंग का तिल के तेल से अभिषेक करें और बाकी बचे तेल का आप दान कर दीजिए। मंदिर में कोई भी अगर हैं, गरीब हैं, तो उसको आप बाकी बचे तेल का दान कर दीजिए। शिवलिंग पर समी पत्र भी आप अर्पित करें। उसके बाद आपको महामृत्युंजय मंत्र, जो सबसे छोटा मंत्र है, ओम जुम शह, ओम जुम शह का कम से कम ग्यारह माला का आपको जप करना है। उसके बाद फिर शनि मंत्र का एक सौ आठ बार जप करना है। शनि मंत्र क्या है? ओम शं शनिश्चराय नमः, ओम शं शनिश्चराय नमः। तो सिंपल है, आपको भगवान शिव पर, शिवलिंग पर समी पत्र अर्पित करें, उसके बाद महामृत्युंजय मंत्र जो है ओम जुमसा का जाप करें, उसके बाद शनि मंत्र का जप ओम शं शनिश्चराय नमः का जप भी आपको एक सौ आठ बार करना है। मंत्र का जप शाम के समय में रुद्राक्ष की माला से करना है। तो शनि का अगर कोई बुरा प्रभाव आपके ऊपर चल रहा है, चाहे तो साढ़े साती है, ढैया है, कुछ भी है, सारे चीज आपके खत्म हो जाएंगे। शनि ग्रह का आपके ऊपर अच्छा प्रभाव पड़ेगा। अब हम बात करते हैं राहु केतु का। अगर आप राहु केतु ग्रह से पीड़ित हैं तो क्या करें? देखिए, इसके लिए आपको क्या करना है, शिवलिंग का भांग या धतूरे को जल में अथवा दूध में मिलाकर अभिषेक करें। तो क्या करना है, आप या तो जल ले लीजिए या दूध ले लीजिए, उसमें आप थोड़ी सी भांग डाल दीजिए या धतूरे को जो उस जल में या दूध में डाल दीजिए। इसके बाद शिवलिंग पर इसी जल से आप अभिषेक करें। उसके बाद जो राहु का मंत्र है, ओम राम राहवे नमः, ओम राम राहवे नमः, इस मंत्र का आपको कम से कम एक सौ आठ बार जप करना है। उसके बाद केतु के लिए जो मंत्र है, ओम केम केतवे नमः, ओम केम केतवे नमः, इस मंत्र का भी आपको कम से कम एक सौ आठ बार जप करना है। मंत्र का जप रात के समय में रुद्राक्ष की माला से करना बेहतर होगा। अगर आप ये उपाय कर लेते हैं तो निश्चित रूप से आपकी ज़िंदगी में जो राहु केतु का प्रभाव है, जो काल सर्प दोष है या कोई भी दोष है, निश्चित रूप से वो खत्म हो जाएगा और आपके ऊपर राहु केतु का अच्छा प्रभाव पड़ना शुरू हो जाएगा और आपका ज़िंदगी बेहतर हो जाएगा। तो मैंने आज आपको बताया कि कैसे भगवान शिव का पूजा महाशिवरात्रि के दिन करके आप अपने सारे ग्रहों को अपने अनुकूल बना सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि सारे ग्रह, सारे नक्षत्र भगवान शिव के अधीन ही है। अगर आप भगवान शिव के शरण में जाते हैं तो कोई भी ग्रह, कोई भी नक्षत्र आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता है। तो आप निश्चित रूप से महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव के शरण में जाइए और जो मैं उपाय आपको बताया हूँ उस उपाय को करिए। आपकी ज़िंदगी में अगर कोई भी ग्रह पीड़ा दे रही है तो वो ग्रह का शांति हो जाएगा। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, ताकि उनके ज़िंदगी में अगर कोई ग्रह पीड़ा दे रही है, अगर या, या वो किसी ग्रह से परेशान है तो वो भी इन उपाय को करके अपने ग्रह को सही करके अच्छा बना सकते हैं, अनुकूल बना सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।